हेलो शुडेंट्स हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है ट्रांस्मिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल स्लैश इंटरनेट प्रोटोकॉल इस चीज़ को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में TCP स्लैश IP प्रोटोकॉल भी कहते हैं यानि ट्रांस्मिशन, कंट्रोल प्रोटोकॉल, T for transmission, C for control and P for protocol स्लैश इंटरनेट प्रोटोकॉल यह हमारे पास दरफल एक नेटवर्ट मॉडल है जो के हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टन्ट है और बहुत ही यूसफुल है क्यूंकि हमारे पास करेंट इंटरनेट में भी इस यहां पर TCP IP जो हमारे पास एक मॉडल है, इसके अंदर हमारे पास different protocols मुझूद होते हैं, जो के हमारे पास दरसल set of rules होते हैं, जिनकी मदद से हमारे पास data communication, यानि के एक जगा से दूसरी जगा तक जो data का जाना है, transfer होना है, इसको मुम्किन बनाया जाता है. और इस model के अंदर जो हमारे पास protocols मुझूद हैं, वो ही हमारे पास आज कल के जो internet model है, उसमें भी इस्तमाल हो रहे हैं, हमारे पास ये जो protocols या set of rules होते हैं, ये हमारे पास दरसल movement of data, जिस तरह अभी हमने discuss किया था, data communication में इस्तमाल होते हैं, यानि जब कभी भी data किसी एक source से मेरे पास किसी भी destination तक जाया जाएगा, उस चीज़ में हमारे पास जो भी set of rules को हमने याद रखना होगा, वो rules हमारे पास इस model के अंदर मुझूद होते हैं, यानि अगर मेरे पास एक computer C1 मुझूद है, और मैंने उससे data भेजना है C2 तक, तो ये जो मैं data यहां से यहां, यानि जो भेज रही होती है device, उसको source कहते हैं, और जो data receive कर रही होती है, उसको destination, तो ये जो data का source से destination तक जाना है, इसके लिए जो भी rules इस्तमाल होंगे इस रस्ते के अंदर, वो rules हमारे पास, हमारे पास protocols कहलाते हैं, और इस TCP IP के अंदर मुझूद होते हैं, इसी तरह rules के उपर base करती है, TCP IP हमारे पास दरसल बनाया गया था, United States के Department of Defense की तरफ से, यानि USBOD, ये हमारे पास 1969 में बनाया गया था, इसी Department की मदद से, और यहां पर इस model के अंदर, जो हमारे पास most important protocols हैं, यानि कि जो सबसे important rules जो इस्तमाल हो रहे हैं, वो हमारे पास यही TCP और IP है यानि कि इस model का जो नाम रखा गया है, वो दरसल दो ऐसे protocols के उपर रखा गया है, जो इस model के सबसे एहम protocols हैं, जिन में से पहला हमारे पास TCP है, यानि कि transmission control protocol और दूसरा हमारे पास IP है, यानि कि internet protocol, इन दोनों protocols को हम लोग अपने आगे वाली वीडियो में जाकर detail में पढ़ होती है, यहां पर चार layers हमारे पास वो कौन सी है, इनको हम लोग अपनी अगली यानि कि TCP IP architecture वाली वीडियो में देखेंगे, यहां पर लेकिन एक interesting बात जो हमने याद रखनी है, वो यह है कि जब भी हम लोग OSI model को इसे पिछली आली वीडियो में पढ़ रहे थे, तो हमने देखा था कि यह OSI model के अंदर हमारे पास seven layers मुझूद होती है, और इसके अंदर भी हमारे पास वो rules मुझूद होते हैं, वो protocols मुझूद होते हैं, जिनकी मदद से data communication को मुम्किन बनाया जाता है, तो दरاصل यही seven layers, जो OSI की हमारे पास layers होती है, इनका जो काम होता है, यह हम दरसल इन चार layers पर implement किया जाता है TCP IP के अंदर, तो हम लोग कह सकते हैं कि TCP IP जो हमारे पास एक model है, यह दरसल implementation है of OSI, यानि कि OSI हमारे पास एक reference model है, दरसल हमारे पास यह एक ऐसा model है, जो कि guidance के लिए इस्तमाल होता है, यानि किसी भी चीज़ को guide करने के लिए, अगर कोई नया model बना है, तो वो इससे guidance लेके बनेगा, और इसी की guidance की मदद से हमने TCP IP model बनाया, यहाँ पर इसलिए TCP IP को implementation of OSI, यानि कि open system interconnection model की एक implementation कहा जाता है, यानि कि इस तरह इसको समझा जा सकता है, कि OSI हमारे पास दरसल एक theoretical model है, यानि कि जिसको हम लोग समझने के लिए, ची ये जो TCP IP है, ये दरसल हमारे पास उसकी एक implementation है, तो इसको हम लोग लिखते हैं कि ये हमारे पास एक दरसल practical model है, यानि कि practical model जिसको हमने practically implement किया है, तो students, आज की वीडियो में हमने देखा कि TCP IP हमारे पास model होता क्या है, अब अगली वीडियो में जाकर हम लोग इन चार layers के बारे में पढ़ेंगे और वो दीगर मुक्तलिफ काम देखेंगे जो हम इन चार layers की मदद से और इस TCP IP model की मदद से लेते हैं, तेंक यू students.